प्रेम से बोल दो उमापति महादेव की जय। हरितालिका व्रत कथा। सखियाँ पार्वती को साथ लेके वन में गईं, जहाँ उस रोज तीज तिथि को भाद्रो भादो मास कृष्ण पक्ष तृतीया तिथि के दिन बालू की प्रतिमा बनाकर रात्रि में चार पहर, चारों पहर में भगवान शिव जी को प्रसन्न करने के लिए पार्वती जी ने निराहार रहकर इस व्रत को किया और पूजा की, जिसके प्रभाव से भगवान शिव जी आए और उनको आश्वासन और सलाह दे करके फिर चले गए। बाद में बालू में जो प्रतिमा बनाए थे उसको विसर्जित किए। उसको विसर्जित करने के ही बाद तुरंत उनके पिताजी चारों दिशाओं से खोजते हुए वहाँ पहुँचे और उनको अपनी कन्या को उनकी इच्छा के ही मुताबिक सब हम करेंगे करके मना के फिर अपना घर लेके गए। जिस दिन से आज तक हर स्त्रियाँ अपनी पति को जैसे भगवान पार्वती को पाई थी शिव जी को, उसी प्रकार से हमारा भी सुहाग अचल रहे। इसलिए अक्षय तृतीया के रोज निराहार रहकर इस व्रत को सब करती हैं ताकि हमारा सुहाग अमर रहे, ऐसा करके। और यही है इसका विधान। पार्वती जी ने किया था पूजा और पार्वती जी से आशीर्वाद लेते हुए सब स्त्रियां जो है भगवान की पूजा करते हैं, भगवान शिव जी की अक्षय तीज तृतीया को, जिसमें हस्तयुक्त से नक्षत्र अगर है तो और अति उत्तम रहता है। उसी को ही देख करके स्त्रियां पूजा करती हैं और अपनी जो सुहाग की रक्षा करती हैं। तीजा के रोज प्रथम पहर से लेके चार प्रहर में, चारों प्रहर में भगवान शिव और उमा का पूजन करते हैं ताकि हमारे जैसे भगवान शिव जी का पूजन करके पार्वती जी ने आधा आसन पाए थे, उसी प्रकार भगवान हमारी भी सुहाग की रक्षा करें, ऐसा करके उस रोज निराहार रहकर व्रत को करती हैं।